नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। Afghanistan पर Taliban कहर ढा रहा है। Taliban के आतंकी हथियारों के बल पर लोगों को गुलाम बना रहा है। लेकिन अगर Taliban ने भारत में आतंक के रास्ते कदम रखने की कोशिश की तो पीएम मोदी उस पर ऐसी कार्रवाई करेंगे जिससे चंद पलों में तालिबानी बालाकोट की तरह दहल जाएंगे। इसको लेकर पूर्व विदेश मंत्री Natwar Singh ने भी बड़ा बयान दिया है। आखिर क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट में देखिए।
Afghanistan पर Taliban के कब्जे ने पूरी दुनिया की चिंता बढ़ा दी है। भारत के सामने भी अब नई चुनौतियां खड़ी हो गई हैं। लेकिन अगर Taliban ने भारत को आंख दिखाने और आतंक फैलाने की कोशिश की तो पीएम मोदी उसे ऐसा जवाब देंगे कि सारे आतंकी चंद मिनटों में तहस नहस हो जाएंगे। इस बीच देश के पूर्व विदेश मंत्री Natwar Singh ने Taliban को चेतावनी देते हुए कह दिया कि Taliban को पता है कि यह दो हज़ार एक का नहीं दो हज़ार इक्कीस का भारत है। इस समय भारत में जो सरकार है वे बालाकोट जैसी कार्रवाई करने में सक्षम है। अगर वह हमारे खिलाफ आतंकवाद के रास्ते पर आएंगे तो उन पर भी बालाकोट जैसी कार्रवाई हो सकती है। Natwar Singh ने Taliban से बातचीत पर भी जवाब दिया। Natwar Singh ने कहा कि Taliban से अभी बात करने का सवाल ही नहीं है। भारत को पहले ही Taliban से बात करनी चाहिए थी। अभी देखना होगा कि वे Afghanistan में क्या करते हैं। हालांकि उनकी बातों से ये भी जाहिर हुआ कि अमेरिका ने एक साथ सैनिकों को वापस लाकर बहुत बड़ी गलती की। पंजशीर वैली से अगर जंग छिड़ी तो लड़ाई बढ़ सकती है। अगर इसी तरह अत्याचार की खबरें आती रही तो विश्व में कोई उन्हें मान्यता नहीं देगा। ऐसे में अगर Taliban नहीं सुधरा तो उस पर अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई भी होगी। अब सवाल ये है कि Taliban को ये सब कौन सिखा रहा है? क्या चीन, पाकिस्तान इसके पीछे है? तालिबानियों की रणनीति और बयान देखकर साफ लगता है कि इसके पीछे पूरी सोची समझी प्लानिंग है। चीन पाकिस्तान का खौफनाक खेल है, कैसे इसे समझिए। जहां तमाम देश काबुल में फंसे अपने नागरिकों को निकालने में जुटे हैं, वहीं चीन ने Taliban से दोस्ती का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि Taliban ने Afghanistan में गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं। चीन और पाकिस्तान दोनों ही दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल हैं जिनके दूतावास Afghanistan में Taliban के कब्जे के बाद न सिर्फ खुले हैं बल्कि पूरी तरह वर्किंग है। तो जाहिर है कि चीन और पाकिस्तान Taliban के जरिए अपने काले मंसूबों को अंजाम तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन Taliban, चीन और पाकिस्तान की ये करतूत ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाली है।
भारत के पूर्व विदेश मंत्री ने Taliban को चेतावनी दी और साफ कह दिया कि ये दो हज़ार एक का भारत नहीं बल्कि दो हज़ार इक्कीस का भारत है। इस समय हिंदुस्तान में जो सरकार है वो बालाकोट जैसी कार्रवाई करने में सक्षम है। अगर वो भारत के खिलाफ आतंकवाद के रास्ते पर आएंगे तो सिर्फ मारे जाएंगे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। जय हिंद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।